नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम देख रहे थे हिंदी शिक्षण विधियां और आज हमारी रहेगी क्लास नंबर चार, जिसके अंदर हम देखने वाले हैं पद्य या कविता की शिक्षण विधियां। इंपॉर्टेंट रहती है दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से और बहुत बार इनसे क्वेश्चन भी एग्जाम में सीधा आता है, तो एक बार आप अंत तक इस वीडियो को जरूर देखें। लेकिन अभी तक आपने एक से लेकर तीन तक की क्लासें अटेंड नहीं की है तो प्लेलिस्ट हिंदी शिक्षण विधियों में जाकर वो क्लासें आप देख सकते हैं, अपने शॉर्ट में नोट्स है वो तैयार कर सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं आज के वीडियो की ओर। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम आज के इस वीडियो के अंदर देखेंगे कि कविता शिक्षण होता क्या है, क्या उद्देश्य होता है, क्या इसकी विशेषताएं होती है। फिर आगे हम देखेंगे जो छह विधियां हैं हमारे पद्य या कविता शिक्षण की, वो दोस्तों चलते हैं दोस्तों कविता शिक्षण की ओर। सबसे पहले कविता शिक्षण की दो परिभाषाएं हैं जो बहुत बार एग्जाम में आती है, वो देख लेते हैं। पहली जो परिभाषा है वो है आचार्य पंडित जगन्नाथ की। दोस्तों क्या कहा था इन्होंने? रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्दों को काव्य कहते हैं। पंडित जगन्नाथ ने कहा था कि रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्दों को काव्य कहते हैं। किसकी परिभाषा है ये? सीधी परिभाषा मिलेगी एग्जाम में कि रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्दों को काव्य कहते हैं। परिभाषा है आचार्य पंडित जगन्नाथ की। नेक्स्ट परिभाषा है हमारी आचार्य शुक्ल की। दोस्तों जिस प्रकार आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है, हृदय की इसी मुक्त साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती है वही कविता कहलाती है। आचार्य शुक्ल ने क्या कहा था कि आत्मा की जो मुक्त अवस्था होती है वो ज्ञान की दशा कहलाती है। इसी प्रकार अगर हम हृदय की मुक्ति साधना के लिए हृदय को मुक्त अवस्था में ले जाना चाहते हैं तो मनुष्य की जो वाणी है, जो शब्द विधान करती है, जो शब्द बोलती है, उसी को हम कविता कहते हैं दोस्तों। तो ये दो परिभाषाएं हैं, एक तो है आचार्य पंडित जगन्नाथ के अनुसार, दूसरी है आचार्य शुक्ल के अनुसार। ये दोनों आपको याद करनी है। नीचे क्या लिखा गया है, एक लाइन लिखी गई है कि कविता शिक्षण को ही पद्य शिक्षण कहा जाता है, और ये तो आप सभी को पता भी होगा दोस्तों। आगे चलते हैं कविता शिक्षण की विशेषताओं की ओर। पहले बात कर लेते हैं कि कविता शिक्षण की विशेषताओं से एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है और आता है तो किस प्रकार से आता है दोस्तों। तो दोस्तों ये बता दूं आपको कि कविता शिक्षण की विशेषताओं से बहुत बार सीधा क्वेश्चन है एग्जाम में मिला है, और मिलता कैसे है वो भी देखते हैं।
आपको दिया जाएगा कि निम्न में से कविता शिक्षण की विशेषता नहीं है। चार ऑप्शन रहेंगे, जिनमें से तीन तो इनमें से रहेंगे जो यहाँ पे विशेषताएं दी गई है और एक इनसे हटकर आएगा। तो आपको बताना है कि इनमें से कविता शिक्षण की विशेषता यह नहीं है। देखते हैं कविता शिक्षण की विशेषताएं कौन-कौन सी है। पहली है संजीवता, दूसरी है अनुभूति की प्रबलता, तीसरी है संगीतात्मकता, चौथी है सौंदर्यानुभूति, पांचवी है स्थायित्व, छठवीं है सरसता और सातवीं है भावानुभूति। आपको इन सभी सातों के नाम याद होने जरूरी है। सीधा एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन आएगा वो इनके आपको ये विशेषताएं दी हुई होगी और इनमें से तीन इनमें से रहेगी, एक किसी और की होगी, तो आपको वो देखकर वो छांटना है दोस्तों। ये हो गई कविता की शिक्षण विधियां, सॉरी कविता की विशेषताएं। आगे हम देखते हैं कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य क्या है, क्यों करते हैं हम कविता शिक्षण का अध्ययन दोस्तों। तो दोस्तों सामाजिकाओं की सौंदर्यानुभूति की संतुष्टि तथा रसास्वादन करना होता है। जो कविता शिक्षण है इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, सामाजिकाओं मतलब जो समाज में रहते हैं उनको सौंदर्य अनुभूति की संतुष्टि, यानी उनको जो सौंदर्य की अनुभूति है उसकी संतुष्टि और उनके रस का स्वादन करना ही कविता शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य, मुख्य उद्देश्य होता है दोस्तों। अब बात करते हैं कि कविता शिक्षण के अंदर जो काव्य सौंदर्य है वो कैसे स्पष्ट करें, तो उसके कुछ बिंदु है, एक एक के बारे में हम देखते हैं दोस्तों। इनसे भी सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि कविता शिक्षण के अंदर काव्य सौंदर्य निम्न में से कौन सा नहीं है। पहला बिंदु है ध्वनि सौंदर्य या नाद सौंदर्य कैसे किया जाता है। अगर जो कविता हम पढ़ रहे हैं उसको ले के साथ, उसको ताल के साथ, उसके स्वर के आरोह अवरोह के साथ पढ़ा जाए तो हमें ध्वनि के जो सौंदर्य है, जो नाद का सौंदर्य है, उसकी अनुभूति होगी। अगर हमारा ले भी नहीं है, हमारा ताल भी नहीं है और हम जो स्वर है उसको इधर से उधर कर रहे हैं, तो जो कविता शिक्षण का हमारा उद्देश्य है वो हमारा पूरा नहीं होगा दोस्तों, और ना ही हमें काव्य सौंदर्य की अनुभूति होगी। नेक्स्ट है हमारा शैली सौंदर्य, शब्द चयन, अलंकार, छंद, शब्द शक्ति व गुण दोष आदि। अब दोस्तों हम कविता शिक्षण कर रहे हैं, काव्य का सौंदर्य हमें पता करना है। अगर हम जो शब्द चयन कर रहे हैं उसका कोई का अर्थ और निकल रहा है, किसी का कुछ निकल रहा है, तो ऐसी स्थिति में हम कभी भी काव्य सौंदर्य प्राप्त नहीं कर सकते हैं दोस्तों। कविता शिक्षण का जो उद्देश्य है उसको प्राप्त नहीं कर सकते। हमें अलंकार का, हमें छंद का, हमें शब्द शक्ति का, सभी का पता होना चाहिए। कविता शिक्षण जो कविता के गुण है, जो दोष है, उनका भी हमें सही अर्थ पता होना चाहिए दोस्तों। ये होता है शैली सौंदर्य।
पहला था ध्वनि सौंदर्य, दूसरा था शैली सौंदर्य, तीसरा है कल्पना सौंदर्य, चौथा है भाव सौंदर्य, पांचवा है रस सौंदर्य और छठवां है विचार सौंदर्य। इनके नाम से ही आपको पता चल रहा है कि जो हम कल्पना करते हैं कविता के अंदर, उसका सौंदर्य हमें मिलना चाहिए। कल्पना किसी और की करें और कविता कुछ और कह रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे है भाव सौंदर्य। कविता का भाव क्या है, कविता का भावार्थ क्या है, उस सही भावार्थ का अगर हम कविता के शिक्षण से पता करते हैं तो ही हमें कविता शिक्षण की उद्देश्य प्राप्त होगा। रस का सौंदर्य भी हमें प्राप्त होना चाहिए और क्या विचार सौंदर्य, यानी क्या कविता है उसका विचार है, क्या वो हमें कहना चाहती है, वो हमें पता होना चाहिए। यह थी दोस्तों कविता शिक्षण के प्रमुख उद्देश्य। अब आगे हम देखने वाले हैं कविता शिक्षण की छह विधियां। कविता शिक्षण की छह विधियों को मैं एक बार आप सभी को नाम बता देता हूं। गीत विधि, गीताभिनय गायन विधि, पद्य व्याख्या विधि, रसास्वादन विधि, खंडान्वय विधि और दंडान्वय विधि। दोस्तों सबसे पहले हम जो देखने वाले हैं वो है कविता की गीत विधि। क्या है गीत विधि, कौन सी कक्षाओं के लिए उपयुक्त है, यहां पे मिलेगा। इस विधि में अध्यापक छोटे छोटे पद अथवा कविताएं गाकर अनुकरण के द्वारा विद्यार्थियों से अभ्यास करवाता है। गीत विधि के अंदर क्या किया जाता है समझिए, अध्यापक है वो जो कविताएं हैं उनको छोटे छोटे भागों में कविताएं गाता है और अनुकरण के द्वारा अध्यापक गाएगा, फिर क्या बोलेगा, जो छात्र है जो विद्यार्थी है उनको भी पीछे बोलने को अनुकरण के द्वारा उनको बोलने को कहेगा और वो भी बोलेंगे। तो क्या किया जाता है गीत विधि के अंदर अध्यापक छोटे छोटे कविताएं गाता है और अनुकरण के द्वारा विद्यार्थी भी उन कविताओं को गाते हैं, जिससे उनको ये कविताएं हैं वो याद हो जाती है। ये पूर्व प्राथमिक व प्राथमिक कक्षाओं के लिए उपयोगी विधि है, जिसमें कविता को याद करवाने पर सर्वाधिक बल दिया जाता है। अब यहां से पहला क्वेश्चन बनता है कि जो गीत विधि है ये किस पर बल देती है? कविता को याद करवाने पर बल देती है। दूसरा, गीत विधि कौन सी कक्षाओं के लिए उपयोगी है? पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक कक्षाओं के लिए उपयोगी है। दोस्तों क्या गीत विधि में अनुकरण का प्रयोग किया जाता है? हाँ, गीत विधि के अनुकरण का प्रयोग किया जाता है। यह है हमारी गीत विधि। नेक्स्ट विधि की ओर चलते हैं। दूसरी विधि है दोस्तों गीताभिनय गायन विधि। यह क्या कहती है? गीत के साथ अभिनय। इस विधि में अध्यापक कविता के पात्रों अथवा हाव भाव को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों से अभिनय करवाता है तथा स्वयं वाचन करते हुए कविता पाठ की शिक्षा प्रदान करता है। गीता अभिनय विधि क्या है? जिसके अंदर अध्यापक पहले अपने हाव भाव प्रकट करके विद्यार्थियों को बताएगा, फिर विद्यार्थियों से कहेगा कि आप भी गीत के माध्यम से अपने हाव भाव प्रकट करो, अपना अभिनय करके दिखाओ।
तो विद्यार्थी अपना अभिनय है वो प्रस्तुत करते हैं और इसी को गीता अभिनय गायन विधि कहते हैं। गायन विधि क्यों कहते हैं? क्योंकि जब विद्यार्थी है वो अभिनय कर रहते हैं तब अध्यापक है वो कविता का गायन करता है, कविता का पाठ करता है, इसलिए गीत अभिनय या गीत अभिनय गायन विधि इसको कहा जाता है। नेक्स्ट विधि की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट विधि है हमारी पद्य व्याख्या विधि। इंपॉर्टेंट विधि है, इससे बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन भी आया है। यह विधि माध्यमिक तथा उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए अधिक उपयोगी है। पहली लाइन से पहला क्वेश्चन, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए उपयोगी विधि है वो है पद्य व्याख्या विधि। दोस्तों इसमें दी गई रचना की व्याख्या करने के लिए उस पद का सबसे पहले संदर्भ लिखा जाता है। जो हमें रचना दी गई है उसकी अगर हम व्याख्या करना चाहते हैं तो सबसे पहले उसकी क्या लिखा जाता है, उसका संदर्भ लिखा जाता है। सीधा क्वेश्चन कैसे आएगा इसको एक बार पूरा हम समझने के बाद आपको बता दूंगा। इससे संदर्भ हमने लिख लिया है, वह रचना कहां से ली गई है और उसका रचनाकार कौन है, यही उसका संदर्भ होता है दोस्तों। आगे क्या करते हैं, उसके बाद दी गई रचना का प्रसंग किस घटना से संबंधित होता है तथा उन दोनों में समन्वय स्थापित किया जाता है। कविता का जो संदर्भ होता है, कविता का जो प्रसंग होता है, संदर्भ लिखने के बाद कविता का प्रसंग होता है कि प्रसंग क्या है, वो किस घटना से संबंधित है, उसके बारे में लिखा जाता है। और फिर जो घटना और कविता है उनके मध्य समन्वय स्थापित किया जाता है। कौन सी विधि में? पद्य व्याख्या विधि में। इसके बाद इसके बाद पद का शब्दार्थ प्रस्तुत किया जाता है। पद का शब्दार्थ प्रस्तुत किया जाता है। तदुपरांत भावार्थ व केंद्रीय भाव प्रस्तुत करते हुए उपस्थित संदेश या शिक्षा को समझाया जाता है। अब बात आ गई मित्रों यहाँ पे कि हम व्याख्या तीसरे में शब्दार्थ की बात कर रहे हैं, तो शब्दार्थ में क्या किया जाता है, उसका शब्द का अर्थ बताया जाता है, उसके भाव का अर्थ बताया जाता है, उसके केंद्रीय भाव क्या है, उसकी शिक्षा इसके अंदर दी जाती है। तदुपरांत उसका भावार्थ व केंद्रीय भाव प्रस्तुत करते हुए उसमें उपस्थित संदेश या शिक्षा को समझाया जाता है। अंत में विशेष के अंतर्गत उस पद के रस, छंद, अलंकार, शैली आदि पर चर्चा की जाती है। विशेष यानी चौथा पॉइंट रहता है विशेष, उसके अंदर जो कविता है उसमें कौन सा रस पड़ा था, कौन सा उसमें छंद आया था, कौन सा उसमें अलंकार प्रयुक्त हुआ है, इनके बारे में बताया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये छह भाग, सॉरी चार भाग कौन कौन से थे। सबसे पहले हम जो हमारी पद्य व्याख्या विधि है उसमें जो कविता है उसका संदर्भ लिखते हैं, उसके बाद उसका प्रसंग लिखते हैं, फिर कविता की व्याख्या की जाती है और उसके बाद में विशेष, विशेष के अंदर उसके छंद अलंकारों के बारे में जानकारी दी जाती है। ये थी हमारी पद्य व्याख्या विधि दोस्तों। आगे चलते हैं नेक्स्ट विधि की ओर। नेक्स्ट विधि है हमारी रसास्वादन विधि। इसमें क्या किया जाता है देखते हैं।
इस विधि का मुख्य उद्देश्य किसी कविता या पद्यों में दिए गए शब्दों में निहित रसों को पहचानना, जैसे करुण रस, सौंदर्य रस, वीर रस, हास्य रस। जो कविताएं होती है वो वीर रस प्रदान होती है, हास्य रस प्रदान होती है, सौंदर्य रस प्रदान होती है, करुण रस प्रदान होती है। तो रसास्वादन यानी रस, रसास्वादन विधि में आपको रस स्वादन मिल रहा है तो मतलब इसके अंदर जो कविता का रस है उसके बारे में पता किया जाता है, उसको पहचाना जाता है दोस्तों। तथा रसों का आनंद कराने की दृष्टि से कविता का शिक्षण करवाना है। जो रस है, जैसे वीर रस है तो वीर रस का आनंद देने के लिए इस विधि का प्रयोग किया जाता है। अर्थात इस विधि का मुख्य उद्देश्य कविता में स्थित रस का आनंद या रस अनुभूति करवाना है। यह विधि सभी स्तर के विद्यार्थियों के लिए अनुकूल होती है। रसास्वादन विधि में जो कविता का जो रस है उसकी अनुभूति विद्यार्थियों को करवाई जाती है और अगर उससे अनुभूति हो जाती है तो बात करते हैं यहाँ पे कि ये कौन सी कक्षा के लिए उपयुक्त है। तो ये कोई सी भी कक्षा हो, सभी स्तर की कक्षाएं हैं, उनके लिए रसास्वादन विधि उपयुक्त रहती है। नेक्स्ट विधि की ओर चलते हैं मित्रों। नेक्स्ट विधि है हमारी खंडान्वय विधि। इस विधि के उत्पत्ति दार्शनिक सुकरात की प्रश्नोत्तर विधि से हुई है। पहला क्वेश्चन यहां से यही बनता है कि खंडान्वयन विधि की उत्पत्ति कहां से हुई है? प्रश्नोत्तर विधि से। प्रश्नोत्तर विधि किनकी है? दार्शनिक सुकरात की है दोस्तों। इस विधि में मूल कविता को दो खंडों में विभक्त कर दिया जाता है। जो मूल कविता होती है उसको दो खंडों में विभक्त किया जाता है। तत्पश्चात अध्यापक एक खंड का क्या, एक जो खंड है उसका सहस्वर वाचन करते हैं और उसका भावार्थ स्पष्ट करते हैं। खंडान्वयन विधि के अंदर दो खंडों में कविता को बांटकर पहले खंड का भावार्थ जो है विद्यार्थियों के सामने प्रस्तुत किया जाता है, उसका वाचन किया जाता है, फिर प्रश्नोत्तर किया जाए, फिर प्रश्न उत्तर किए जाते हैं और जो दूसरा खंड है उसका विकास प्रश्नों के माध्यम से ही किया जाता है। फिर प्रश्नोत्तर के माध्यम से अगले खंड का विकास करते हैं और वो उन्हें वाचन के माध्यम से उसका भी भावार्थ स्पष्ट करते हैं। दो खंडों में विभक्त किया, पहले एक खंडन का वाचन किया, उसको समझाया, फिर उससे प्रश्न उत्तर किए और प्रश्न उत्तरों के माध्यम से दूसरे खंड को उससे जोड़ा जाता है और फिर वाचन के माध्यम से दूसरे जो खंड है उसका भावार्थ है वो स्पष्ट करते हैं और अंत में दोनों को सम्मिलित करके पूरे पद्य का भावार्थ स्पष्ट किया जाता है। पहले एक खंड को दो खंडों में विभक्त किया, दोनों इसका क्या किया, भावार्थ स्पष्ट किया, प्रश्न उत्तरों के माध्यम से इसकी ओर गए और फिर इसका भावार्थ वाचन के माध्यम से किया और फिर दोनों को जोड़ के क्या किया गया, पूरे पद्य का भावार्थ स्पष्ट किया जाता है। कौन सी विधि है ये? खंडान्वयन विधि दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों हमारी छठवीं विधि की ओर। छठवीं विधि है वो है हमारी दंडान्वय विधि।
इस विधि का जन्म सुकरात की समस्या समाधान विधि से हुआ है। जैसे खंडान्वय विधि थी उसका जन्म हुआ था सुकरात की प्रश्नोत्तर विधि से, उसी प्रकार दंडान्वय जो विधि है इसका जन्म हुआ है सुकरात की समस्या समाधान विधि से। दोस्तों इसमें अध्यापक मूल पद्य को स्पष्ट करने के लिए एक और पद्य को शामिल करते हैं। जो दंडान्वयन विधि है इसमें जो हमारे सामने पद्य है, जो हमारी कविता है, उसको स्पष्ट करने के लिए एक अन्य पद्य को उसमें शामिल, कविता को शामिल कर लिया जाता है और दोनों पद्यों का एक साथ भावार्थ स्पष्ट करते हैं। जो शामिल किया है और जो हमारे पास दोनों है पद्य, उन दोनों का भावार्थ क्या है स्पष्ट किया जाता है। जब विद्यार्थी उनकी रसानुभूति भावानुभूति कर लेते हैं तो संबंधित पद्य को अलग कर केवल मूल पद्य की व्याख्या की जाती है। पहले तो दोनों को समझाया, दोनों को समझाने से विद्यार्थियों की समझ में आ गया, उनकी अनुभूति होगी, रस की अनुभूति हो गई, भाव की अनुभूति हो गई, उनका जो शब्द का अर्थ है वो समझ में आ गया। तो जो हमने शामिल किया था उसको वापस हटा देते हैं और जो मूल हमारा पद्य था उसकी व्याख्या की जाती है। परिणाम स्वरूप छात्रों को भावानुभूति की प्राप्ति दंडान्वयन विधि में हो जाती है। तो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हमने देखी कविता शिक्षण, पद्य शिक्षण की शिक्षण विधियां। कैसी लगी ये एक बार कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। वीडियो को लाइक, शेयर और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।